हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सभी अच्छे होंगे। तो आइए आज करते हैं क्लास सेवेंथ के प्रैक्टिस सेट ट्वेल्व को। प्रैक्टिस सेट ट्वेल्व को H C F and L C M से। आज आपको फाइंड करना है find the H C F. H C F means highest common factor. आपको क्या फाइंड आउट करना है? Highest common factor H C F मासावी find out करना है, ठीक है। क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी फाइव कॉमा फोर्टी, इन दोनों का आपको क्या करना है? H C F find out करना है। तो सबसे पहले हम ऐसे नंबर को सिलेक्ट करेंगे जो इन दोनों नंबर को डिवाइड करे। तो ऐसा नंबर कौन सा है? वो नंबर है फाइव। फाइव से ट्वेंटी फाइव को डिवाइड करेंगे तो फाइव हो जाएगा और फाइव एट जा फोर्टी हो जाएगा। तो जो दोनों को डिवाइड करता है कॉमन रूप से उसी को हम क्या बोलते हैं? उसी को बोलते हैं H C F. तो अब ये देखिए फाइव एट है, तो दोनों को डिवाइड करने वाला नंबर कौन सा था? फाइव था, इसलिए H C F क्या हो जाएगा? फाइव। ओके, सेकंड क्वेश्चन, ये मेथड वन था। मेथड टू भी देख लेते हैं कैसे होता है, इसको सॉल्व करेंगे, सेकंड क्वेश्चन बाद में करेंगे। अब इनमें क्या करते हैं, इंडिविजुअल फैक्टर फाइंड आउट करते हैं, अलग अलग फैक्टर फाइंड आउट करेंगे। ट्वेंटी फाइव का क्या हो जाएगा? फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जा फाइव, और यहाँ पे फोर्टी। टू से करेंगे तो टू ट्वेंटी जा, टू टेन जा, टू फाइव जा और फाइव वन जा। तो इनका हम फैक्टर लिख लेंगे। Twenty five is equal to five multiply five और फोर्टी लिखेंगे two multiply two multiply two multiply five. अब देखिए दोनों में जो कॉमन है वही आपका क्या हो जाएगा? H C F, highest common factor. Common means क्या होता है? दोनों में रहे और फैक्टर, तो फाइव क्या है दोनों में, केवल एक फाइव दोनों में, इसलिए इसका H C F क्या हो जाएगा? फाइव हो जाएगा। ये मेथड नंबर सेकंड था। तो आप चाहे मेथड वन कीजिए चाहे मेथड टू कीजिए, दोनों से आंसर वही आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप H C F find out कर लेंगे। Now see question number second. Question number second है फिफ्टी सिक्स एंड थर्टी टू। आपको क्या करना है? फैक्टर फाइंड आउट करना है फिफ्टी सिक्स एंड थर्टी टू का। फिफ्टी सिक्स एंड थर्टी टू दोनों को कौन सा नंबर डिवाइड करेगा स्मॉलेस्ट? वो है टू। सबसे पहले टू से करेंगे, फिर ऐसे हम बढ़ते हुए जाएंगे। टू से किया तो टू टू जा फोर, वन कैरी, टू एट जा सिक्सटीन, यहाँ पे टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व। अगेन टू से टू वन जा टू, टू फोर जा एट, टू एट जा सिक्सटीन। अगेन टू से टू सेवन जा फोर्टीन, टू फोर जा एट।
अब क्या होगा, सेवन फोर आ गया, सेवन फोर आ गया तो सेवन तो केवल अब सेवन से होगा, लेकिन फोर अभी भी किससे हो सकता है, टू से हो सकता है, ठीक है। फोर अभी भी किससे हो सकता है, टू से हो सकता है। तो आपका लेकिन यहाँ पे क्या है, जो कॉमन है इससे ज़्यादा तो अब फैक्टराइज होगा नहीं, तो आपका टू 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 यही क्या हो जाएगा, H C F हो जाएगा। टू टू जा फोर टू जा एट, फैक्टर क्या हो जाएगा एट, और यही H C F हो जाएगा जो कॉमन फैक्टर है, ठीक है। ये मेथड वन से हमने फाइंड आउट कर लिया H C F, two to जा फोर टू जा eight. Now see question number third, forty sixty seventy five, forty sixty seventy five. ऐसा नंबर हमको चूज़ करना है जो सबको डिवाइड कर दे, तो वो नंबर कौन सा रहेगा, फाइव। फाइव से डिवाइड करेंगे तो फाइव एट जा फोर्टी, फाइव ट्वेल्व जा सिक्सटी एंड फाइव फिफ्टीन जा सेवेंटी फाइव। अब देखिए कोई कॉमन आ रहा है क्या, नहीं आ रहा। अब किसी नंबर से अगर डिवाइड करेंगे तो तीनों डिवाइड नहीं होंगे, इसलिए हमारा H C F क्या हो जाएगा, H C F हो जाएगा हमारा फाइव। H C F क्या हो जाएगा, फाइव, क्योंकि वही एक कॉमन फैक्टर है जो सबको डिवाइड कर रहा है। Now see question number four, sixteen twenty seven. तो देखिए सिक्सटीन ट्वेंटी सेवन ऐसा कोई नंबर है जो सबको डिवाइड करे, नहीं है, मतलब कौन सा नंबर रहेगा, वन केवल रहेगा। सिक्सटीन ट्वेंटी सेवन केवल वन से ही डिवाइड होगा, तो सिक्सटीन ट्वेंटी सेवन, इसलिए H C F आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे वन हो जाएगा। Question number five, eighteen thirty two forty eight. अब इसको ऐसे नंबर से डिवाइड करना है जो सबको डिवाइड करते, तो टू से पहला तो हो जाएगा, पहले टू से ही करेंगे, टू नाइन जा एटीन, टू सिक्स जा, टू सिक्सटीन जा थर्टी टू, टू ट्वेंटी फोर जा फोर्टी एट। अब देखिए ये टू से अब किसी भी नंबर से तीनों एक साथ डिवाइड नहीं होने वाले, तो इसका H C F क्या हो जाएगा, इसका H C F हो जाएगा टू। मतलब कि ऐसा नंबर जो सबको डिवाइड करे वही H C F हो जाता है। तो यहाँ पे H C F आपका हो जाएगा two, therefore HCF is equal to two. Okay, now see question number six, ten one hundred five one hundred fifty four.
अब ऐसा कौन सा नंबर है कि जो सबको डिवाइड करेगा इन सबको? तो ऐसा नंबर नहीं है, क्योंकि 105 और 154 को कोई भी सेवन से हो सकता है। सेवन वन जा सेवन, थ्री गया फिफ्टीन आ जाएगा, करेक्ट। तो सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन टू जा फोर्टीन, करेक्ट, सेवन से हो जाएगा। तो इसका फैक्टर क्या आया, कॉमन फैक्टर वो आ गया सेवन, इसलिए H C F क्या हो जाएगा सेवन। H C F क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए seven. Now see question number seven, forty two, forty five, forty eight, forty two, forty five, forty eight. अब कौन सा नंबर इन सबको डिवाइड करेगा? फाइव है, फोर्टी फाइव तो ये डिवाइड नहीं करेगा, थ्री से हो जाएगा, थ्री से डिवाइड हो सकता है। थ्री फोर्टीन जा फोर्टी टू, थ्री फिफ्टीन जा फोर्टी फाइव और थ्री सिक्सटीन जा फोर्टी एट। अब कॉमन नंबर कौन डिवाइड करेगा इसको? कोई नंबर है डिवाइड करने के लिए? नहीं है, तो इसका H C F क्या हो जाएगा? थ्री हो जाएगा। Therefore H C F three, because three ने सबको डिवाइड किया है। Question number eight, fifty seven, seventy five, one hundred two. Fifty seven है तो ये फिफ्टी सेवन, ये सारे नंबर किससे डिवाइड होने वाले हैं? थ्री से हो जाएंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे थ्री से डिवाइड करना। थ्री से नाइनटीन, थ्री ज़ा फिफ्टी सेवन, थ्री वन ज़ा थ्री, टू कैरी, नाइनटीन आ जाएगा ये, और ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव, और ये हो जाएगा आपका थर्टी फोर। अब कोई नंबर कॉमन है जो इनको डिवाइड कर सके? नहीं है, तो therefore H C F is three. Question number nine, question number nine क्या है? Fifty six thirty seven, fifty six thirty seven. आपको पता है थर्टी सेवन क्या है? प्राइम नंबर है, तो और वो केवल खुद से कटता है या वन से कटता है, तो ये केवल इनका कॉमन फैक्टर हो जाएगा केवल वन, वन से ही ये डिवाइड होंगे और किसी से नहीं होंगे, तो इसलिए इसमें क्या हो जाएगा? H C F हो जाएगा आपका वन। ठीक है, तो सेम वही नंबर आ जाएगा fifty six thirty seven, therefore H C F is one. Question number ten, seven, seven hundred seventy seven, three hundred fifteen, five hundred eighty eight, इन सबको इस किसी ऐसे नंबर से डिवाइड करना है जो सबको डिवाइड कर दे, तो ऐसा नंबर कौन सा है? सेवन। ऐसा नंबर कौन सा है? सेवन या थ्री, थ्री से भी हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव या फिफ्टीन, थ्री से हो जाएगा, थ्री से हो जाएगा, ठीक है। अब ऐसे रफली हम लोग डिवाइड करके चेक कर लेंगे, ओके, रफली डिवाइड करके चेक कर लेंगे। तो इसका आ गया टू फाइव नाइन और थ्री फिफ्टीन का आ गया आपका, इसका भी रफली चेक कर लेंगे, ऐसे रफली इसका भी चेक कर लेंगे थ्री हंड्रेड फिफ्टीन का। तो कितना आ गया ये, ये आ गया आपका वन हंड्रेड फाइव, कितना आ गया वन हंड्रेड फाइव। अब ऐसे फाइव हंड्रेड एट्टी एट का कर लेंगे चेक थ्री से डिवाइड करके, five hundred eighty eight divide by three, three से करेंगे तो ये हो गया आपका वन नाइन सिक्स, कितना आ जाएगा वन नाइन सिक्स। अब ऐसा कोई नंबर फिर से सेलेक्ट करेंगे जो सबको डिवाइड करे, तो ऐसा नंबर टू फाइव नाइन क्या है, प्राइम नंबर है, टू फाइव नाइन क्या है, प्राइम नंबर है, और ये किसी और नंबर से डिवाइड नहीं होगा, इसलिए टू फाइव नाइन सेवन से हो जाएगा आई थिंक। तो सेवन थ्री हाँ सेवन से हो जाएगा। तो two five nine prime number नहीं है, ये सेवन से डिवाइड हो जाएगा। अगर प्राइम नंबर होता तो केवल वन से होता या खुद से होता। तो अब इसको सेवन से अगर डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, फोर थर्टी सेवन आ गया। अब इसको करेंगे तो ये हो जाएगा फिफ्टीन और ये हो जाएगा सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, तो ट्वेंटी एट हो जाएगा ये। ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी, ट्वेंटी एट हो जाएगा, ट्वेंटी एट हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें क्या करना है आपको, थर्टी सेवन प्राइम नंबर है, थर्टी सेवन क्या है, प्राइम नंबर है, तो वो खुद से ही डिवाइड होगा। तो H C F आपका हो जाएगा, कॉमन फैक्टर आपको मिल गया three and seven, common factor क्या मिल गया three and seven, common factor आपको मिला थ्री सेवन, तो ट्वेंटी वन क्या हो जाएगा आपका H C F हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको डिवीजन मेथड से इसको सॉल्व करना है। डिवीजन मेथड से सिंपलेस्ट फॉर्म में भी लिखना है, division method and reduce it to simplest form, इसको आपको सिंपल करके लिखना है, ठीक है। तो two seven five and five two five है, तो टू सेवन फाइव है एंड फाइव टू फाइव है, इसको हम सॉल्व कैसे करेंगे, ध्यान दीजिए। जो भी बिगर नंबर होगा उसको हम डिविडेंड करेंगे और जो स्मॉलेस्ट होगा उसको हम डिवाइजर कर देंगे। तो ये हमारा आ गया, वन टाइम जाएगा टू सेवन फाइव हो जाएगा, टू सेवन फाइव माइनस किया तो फाइव फाइव ज़ीरो, ट्वेल्व में से सेवन गया फाइव और ये टू, ठीक है। अब टू फिफ्टी टू सेवेंटी फाइव से छोटा है तो अब इससे डिवाइड करेंगे टू सेवेंटी फाइव को, ओके। टू फिफ्टी से डिवाइड करेंगे टू सेवन फाइव को, टू सेवन फाइव। अब कितने टाइम्स जाएगा, ये भी वन टाइम्स जाएगा, तो टू सेवेंटी फाइव में से फिफ्टी निकला, टू फिफ्टी निकला तो आ गया ट्वेंटी फाइव। अब ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करेंगे टू फिफ्टी को, वन टाइम जाएगा तो ये कैंसिल हुआ, जीरो बचा, जीरो ऊपर चला जाएगा, ठीक है, और ये जीरो ऊपर चला जाएगा, ये हो गया टेन टाइम्स, पूरी तरह से डिवाइड हो गया, इसलिए आपका फैक्टर क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव ही इसका H C F हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव क्या हो जाएगा इसका H C F हो जाएगा, ओके। जिससे ये पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगा वही नंबर इसका क्या हो जाएगा, H C F हो जाएगा। Therefore H C F is equal to twenty five. Clear. अब इसको सिंपलेस्ट फॉर्म भी वर्ड यूज किया, सिंपलेस्ट फॉर्म, तो two seven five upon five two five था, तो इसका सिंपलेस्ट फॉर्म क्या हो जाएगा, डिवाइड कर देंगे दोनों को, किससे, H C F से ही डिवाइड करेंगे, जो आएगा H C F आया ट्वेंटी फाइव तो ट्वेंटी फाइव से ही दोनों को डिवाइड कर देंगे, ये हो जाएगा आपका इलेवन अपान ट्वेंटी वन, ये आपका आंसर हो जाएगा। जो भी आएगा H C F से ही डिवाइड कर दें-, कर देंगे तो वो सिंपलेस्ट फॉर्म में हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड है seven six upon one hundred thirty three. फिर से वही रूल करेंगे, जो बड़ा है उसको डिविडेंड सपोज करेंगे, जो छोटा है उसको डिवाइजर, तो डिवाइड करेंगे, ये जाएगा आपका वन टाइम, वन टाइम जाएगा, इसको डिवाइड किया तो ये सेवेंटी सिक्स और थर्टीन में से सिक्स निकलेगा सेवन हो जाएगा, और यहाँ पे ट्वेल्व में से सेवन गया, फाइव हो गया। अब फिफ्टी सेवन से डिवाइड करेंगे सेवेंटी सिक्स को, वन टाइम जाएगा ये फिफ्टी सेवन, सिक्सटीन में से सेवन निकलेगा नाइन, और यहाँ पे सिक्स में से फाइव गया वन। अब नाइनटीन से डिवाइड करेंगे फिफ्टी सेवन को, तो नाइनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी सेवन, ये पूरी तरह से डिवाइड कर रहा है, इसलिए H C F आपका क्या हो जाएगा, नाइनटीन हो जाएगा, ठीक है। जिस नंबर से ये पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगा उसी को हम क्या बोलेंगे, H C F. तो देखिए यहाँ पे नाइनटीन ने क्या किया, पूरी तरह से डिवाइड कर दिया, therefore H C F is equal to nineteen. अब हमको सिंपलेस्ट फॉर्म में लाना है, तो नंबर आपका था seven six upon one hundred thirty three, divide कर देंगे दोनों को नाइनटीन से, H C F से डिवाइड करेंगे तो नाइनटीन फोर जा सेवेंटी सिक्स और ये हो जाएगा नाइनटीन सेवन जा वन हंड्रेड थर्टी थ्री। तो आपका सिंपलेस्ट फॉर्म आ गया फोर अपान सेवन। क्लियर? तो इस तरीके से ये क्वेश्चन को करना था। Now see question number third, one hundred sixty one upon sixty nine. इसका पहले हम क्या कर फाइंड आउट करेंगे, फाइंड करेंगे इसका हम H C F. तो वन सिक्स वन को डिवाइड करेंगे सिक्सटी नाइन से, जो स्मॉलेस्ट है वो डिवाइजर रहेगा, हमेशा आपको ध्यान रखना है। तो ये कितने टाइम्स जाएगा, टू टाइम्स जाएगा। How many times, two times. तो टू नाइन जा एट्टीन, कैरी वन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन थर्टीन। अब इसको माइनस करेंगे तो इलेवन में से एट जाएगा, थ्री आएगा, और ये फिफ्टीन में से थर्टीन निकलेगा, फाइव हो जाएगा, सॉरी ये टू हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री। अब ट्वेंटी थ्री को डिवाइड करना है सिक्सटी नाइन से, तो ये थ्री टाइम्स जाएगा, थ्री टाइम्स जाएगा तो ये पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगा। ट्वेंटी थ्री थ्री ज़ा सिक्सटी नाइन, थ्री से मल्टीप्लाई करके भी चेक कर सकते हैं, तो ये पूरी तरह से डिवाइड कर दे रहा है। देयरफॉर H C F क्या हो जाएगा आपका ट्वेंटी थ्री, H C F क्या हो जाएगा ट्वेंटी थ्री लिखेंगे। Therefore H C F will be, H C F is equal to twenty three. अब रिड्यूस फॉर्म भी करना है, तो रिड्यूस फॉर्म क्या करेंगे, इसका दोनों को डिवाइड कर देंगे। साइड में देख लेते हैं, नहीं तो नेक्स्ट पेज पे देखते हैं। चलो आए, one sixty one upon sixty nine divide करेंगे, H C F आया था आपका ट्वेंटी थ्री, दोनों को ट्वेंटी थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये कितने टाइम्स जाएगा, ये जाएगा आपका सेवन टाइम्स और नीचे जाएगा थ्री टाइम्स, क्योंकि वही सेम था नंबर हमने देख लिया था। और ट्वेंटी थ्री सेवन जा वन सिक्सटी वन हो जाएगा, ठीक है।
तो आपका रिड्यूस फॉर्म आ गया seven upon three. Okay, thanks for watching. आपका ये प्रैक्टिस सेट ट्वेल्व कंप्लीट हो गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।